जय हिंद दोस्तों, मैं Anand Kumar Ojha success agriculture institute के ऑनलाइन डिजिटल प्लेटफॉर्म पर आप सभी लोगों का स्वागत करता हूं। साथियों, जैसा कि आप लोग जानते हो कि पीएटी वर्ष 2022 के परिणाम घोषित होने के बाद सभी छात्रों के मन में काफी चिंताएं थीं कि सर काउंसलिंग कब होगी, काउंसलिंग कब होगी। इन सभी चिंताओं को लेकर छात्र जो है काफी फोन लगाते थे, काफी मैसेज करते थे कि सर जो है काउंसलिंग की डेट कब आएगी। तो साथियों, आप लोगों का इंतजार खत्म हुआ क्योंकि काउंसलिंग डेट, जो काउंसलिंग का जो शेड्यूल है वो हाल ही में जो है जारी हो चुका है और इस पीएटी वर्ष 2022 की काउंसलिंग की ऑल इंफॉर्मेशन मैं आप लोगों के लिए लेकर आया हूं। साथियों, इस इंफॉर्मेशन के बारे में जानकारी से पहले मैं उन सभी छात्रों को बहुत बहुत बधाई देता हूं जो पीएटी वर्ष 2022 में चयनित हुए हैं, सफल हुए हैं, है ना। तो मेरी ओर से आप सभी लोगों को एक बार बहुत बहुत शुभकामनाएं। आप जीवन में काफी सफल हो, हर जो है सफलता आपको मिले, ऐसी मेरी शुभकामना है, ऐसी मेरी जो है आपके लिए बधाइयां हैं। साथियों, आइए आज हम बात करते हैं पीएटी वर्ष 2022 की काउंसलिंग की। ठीक है, सारी काउंसलिंग की डिटेल आपको यहाँ पर पता चल जाएगी। आप वीडियो के अंत तक बने रहिएगा, आपको काउंसलिंग से रिलेटेड कोई भी प्रॉब्लम नहीं आएगी। सारी जानकारी हम यहाँ पे जो है आप लोगों को प्रोवाइड करवाएंगे। ठीक है, तो आज हम बात करेंगे MP PAT काउंसलिंग वर्ष 2022 की ऑल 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 इंफॉर्मेशन की। ठीक है, तो साथियों, ये जो आप देख रहे हो, पहले तो हम बात करते हैं काउंसलिंग की। तो ये जो काउंसलिंग है, ये हम हमारे जो मध्य प्रदेश में दो कृषि महाविद्यालय हैं, एक तो जवाहरलाल नेहरू कृषि विश्वविद्यालय, सॉरी दो जो है एग्रीकल्चर यूनिवर्सिटीज हैं, जिसमें पहला जो है जवाहरलाल नेहरू कृषि विश्वविद्यालय जबलपुर में है और एक राजमाता विजयराजे सिंधिया कृषि विश्वविद्यालय ग्वालियर में है। साथियों, ये दोनों यूनिवर्सिटी काउंसलिंग जो है अल्टरनेट करवाती हैं और इस बार की जो काउंसलिंग है वो राजमाता विजयराजे सिंधिया कृषि विश्वविद्यालय ग्वालियर के द्वारा आयोजित की जा रही है। ग्वालियर के द्वारा जो है ये काउंसलिंग करवाई जा रही है, है ना। तो ये जो काउंसलिंग है, इस यहाँ लिखा हुआ है कि ऑनलाइन ऑफलाइन कैंपस संयुक्त काउंसलिंग कार्यक्रम 2022-23, है ना। तो ऑनलाइन ऑफलाइन कैंपस संयुक्त जो है काउंसलिंग, इसका मतलब ये है कि ये जो काउंसलिंग है वो जवाहरलाल नेहरू कृषि विश्वविद्यालय और राजमाता विजयराजे सिंधिया कृषि विश्वविद्यालय दोनों यूनिवर्सिटीज के जो कॉलेज हैं उनके लिए ये काउंसलिंग हो रही है। कंबाइंड रूप से, जॉइंट फॉर्म में जो है संयुक्त काउंसलिंग हम इसे कह सकते हैं। ये जो काउंसलिंग है वो BSc honours agriculture, BSc honours horticulture, BSc honours forestry and जो है बीटेक या हम कह सकते हैं एग्रीकल्चरल इंजीनियरिंग के लिए काउंसलिंग हो रही है।
है ना। तो साथियों, ये जो काउंसलिंग है इसके बारे में आप जो है डिटेल इंफॉर्मेशन कहाँ से प्राप्त कर सकते हैं। वैसे तो मैं आपको जो है डिटेल इंफॉर्मेशन दे ही रहा हूँ, लेकिन इसके अलावा भी आपको जो है आप जो है तीन वेबसाइट पे इसके बारे में जानकारी ले सकते हैं। एक तो दे रखी है www.jnkvb.nic.in, दूसरी साइट है www.rvskvb.net या net, तीसरी है www.crisponlineservices.com। ये तीन साइट यहाँ पे दे रखी हैं। इन तीन साइट पे आप जो है जाकर इसकी डिटेल इंफॉर्मेशन ले सकते हैं और इन्हीं पे जाके आपको जो है काउंसलिंग में पार्टिसिपेट करना होगा। यहीं पर जो है काउंसलिंग के लिए रजिस्ट्रेशन स्टार्ट होगा, है ना। अब हम बात करते हैं कि काउंसलिंग के लिए कौन-कौन से विद्यार्थी जो है पात्र हैं, कौन-कौन से विद्यार्थी जो है काउंसलिंग में जो है पार्टिसिपेट कर सकते हैं, है ना। तो हम सबसे पहले बात करते हैं कि फ्रीडम फाइटर्स जो सर्टिफिकेट जिनके पास है, जो स्वतंत्रता संग्राम सेनानी से संबंध रखते हैं, वो समस्त विद्यार्थी इसके लिए काउंसलिंग में जो है पार्टिसिपेट कर सकते हैं। वो समस्त विद्यार्थी काउंसलिंग के लिए जो है पात्र हैं। ये BSc honours agriculture, BSc horticulture और बीएससी फॉरेस्ट्री, ये सभी के सभी जो है विद्यार्थी इसमें जो है पात्र हैं। इधर बीटेक के लिए भी सभी विद्यार्थी पात्र हैं। फिर हम बात करते हैं एससी कैटेगरी फीमेल जो स्टूडेंट है उनके लिए, तो यहाँ भी जो है बीएससी एग्रीकल्चर, हॉर्टिकल्चर, फॉरेस्ट्री तीनों के लिए ही जो है सभी विद्यार्थी इसमें पात्र हैं। फिर बीटेक की यदि बात करें तो यहाँ भी सभी विद्यार्थी इसमें पात्र हैं, है ना। फिर एससी कैटेगरी वॉइस की बात करें या फिर एससी कैटेगरी के ऐसे स्टूडेंट जिनके पास जो कृषक हैं, कृषक अभ्यर्थी हैं जिनके पास कृषक सर्टिफिकेट है, तो उनकी यदि बात करें तो इसमें भी जो है समस्त विद्यार्थी जो है पात्र हैं, समस्त अभ्यर्थी इसमें पात्र हैं। बीटेक की यदि बात करें तो यहाँ भी जो है समस्त विद्यार्थी जो है पात्र हैं, ठीक है। उसके बाद हम बात करें कि एसटी कैटेगरी की जो फीमेल है, फीमेल स्टूडेंट या लड़कियां हैं, गर्ल्स हैं, तो उनकी यदि बात करें एसटी कैटेगरी में तो सभी एसटी कैटेगरी के फीमेल कैंडिडेट जो है पात्र हैं बीएससी एग्रीकल्चर के लिए, हॉर्टिकल्चर के लिए और फॉरेस्ट्री के लिए। बीटेक के लिए यदि बात करें तो इसमें भी जो है समस्त विद्यार्थी पात्र हैं, समस्त जो है अभ्यर्थी पात्र हैं, जिन्होंने जो है पेपर दिया है वो सभी विद्यार्थी जो है काउंसलिंग में पार्टिसिपेट कर सकते हैं यहाँ तक। उसके बाद फिर हम बात करते हैं एसटी कैटेगरी के वॉइस के लिए या फिर एसटी कैटेगरी के जो कृषक अभ्यर्थी हैं उनकी यदि बात करें तो इसमें भी जो है समस्त पात्र अभ्यर्थी जो, जो समस्त विद्यार्थी इसके लिए पात्र हैं जिन्होंने एग्जाम दिया है। बीटेक के लिए भी हम यह बात कर सकते हैं, यहाँ भी जो है समस्त विद्यार्थी पात्र हैं। उसके बाद हम बात करते हैं ओबीसी कैटेगरी के स्टूडेंट के लिए, तो ओबीसी कैटेगरी की फीमेल स्टूडेंट के लिए यदि बात करें तो यहाँ पर भी समस्त जो है फीमेल कैंडिडेट ओबीसी के लिए पात्र हैं। लेकिन जो बीटेक है, बीटेक में यदि बात करें तो बीटेक में जो ओबीसी कैंडिडेट कैटेगरी की जो फीमेल है उनको 53 या इससे अधिक मार्क्स वाली जो है छात्र छात्राएं छात्राएं हैं उनको यहाँ पर जो है बुलाया गया है काउंसलिंग के लिए, ठीक है। उसके बाद यदि हम बात करें ओबीसी कैटेगरी के बॉयज के लिए या फिर ओबीसी कैटेगरी के जो कृषक अभियात्री अभियात्री हैं, जो कृषक स्टूडेंट हैं, उनके लिए यदि बात करें तो उनको बीएससी एग्रीकल्चर, हॉर्टिकल्चर और फॉरेस्ट्री के लिए बुलाया गया है, जिनके मार्क्स 71 या इससे अधिक हैं, है ना। यदि 71 या इससे अधिक मार्क्स यदि आपके हैं तो फिर आप काउंसलिंग में पार्टिसिपेट कर सकते हो। ये किसके लिए? ये बीएस जो है ओबीसी के ओबीसी कैटेगरी के बॉयज हैं या फिर जिनके पास जो कृषक जो है सर्टिफिकेट है वो सब भी विद्यार्थी पार्टिसिपेट कर सकते हैं जिनके मार्क्स 71 या इससे अधिक हैं, ठीक है। बीटेक के लिए 62 या इससे अधिक मार्क्स हो तो वो पार्टिसिपेट कर सकते हैं। फिर यदि हम बात करें जनरल की, अनरिजर्व अनरिजर्व कैटेगरी की या ऐसे ही फीमेल कैंडिडेट जो जनरल की फीमेल कैंडिडेट हैं उनके यदि हम बारे में उनके बारे में बात करें तो उनके लिए बुलाया गया है। वो भी समस्त जो है पात्र अभ्यर्थी जो है इसके पात्र हैं, समस्त अभ्यर्थी जो जिन्होंने एग्जाम दिया है जो इसके पात्र हैं वो सब इसमें पार्टिसिपेट कर सकते हैं, ठीक है। सेम ऐसा ही बीटेक में है, ठीक है। अब हम यहाँ बात करते हैं अनरिजर्व्ड कैटेगरी के जो बॉयज होते हैं उनके बारे में बात करें या फिर कृषक के बारे में बात करें तो यहाँ ध्यान से देखना है, यहाँ पर उनको बीएससी एग्रीकल्चर के लिए उनको बुलाया है जिनके मार्क्स 71 या इससे अधिक हैं, ठीक है। और बॉयज में सॉरी बीटेक में बुलाया है 62 या इससे अधिक, ठीक है। उसके बाद यदि हम बात करें ईडब्ल्यूएस के जो स्टूडेंट हैं जिनके पास ई जो आर्थिक रूप से कमजोर विद्यार्थी जिनके पास ईडब्ल्यूएस सर्टिफिकेट है उनकी यदि हम बात करें तो उनको समस्त जो है पात्र अभ्यर्थियों को बुलाया है। और यहाँ भी बीटेक के लिए यदि बात करें तो यहाँ भी जो है समस्त पात्र अभ्यर्थियों को बुलाया है, है ना। तो यहाँ ध्यान रखना है आपको, जो ओबीसी की फीमेल कैंडिडेट है उन्हें बीटेक के लिए आ, उनको बुलाया है जिनके मार्क्स 53 या इससे अधिक हों। और यहाँ पे ओबीसी की यदि बात करें तो ओबीसी के जो बॉयज हैं उनको बीएससी के लिए बुलाया है जिनके जिनके मार्क्स जो है 71 या इससे अधिक हैं, और बीटेक में उनको बुलाया है जिनके मार्क्स 62 या इससे अधिक हैं। बाकी जो है सभी विद्यार्थी जो है पात्र हैं, ठीक है, काउंसलिंग में पार्टिसिपेट करने के लिए। उसके बाद हम बात करते हैं कि भाई ये जो काउंसलिंग है वो कौन-कौन सी डेट में होगी, भाई क्या-क्या प्रोसेस है, तो इसके बारे में मैं आपको बताता हूं। तो ये जो काउंसलिंग है हमको पता है काउंसलिंग बीएससी एग्रीकल्चर के लिए है, बीएससी जो है हॉर्टिकल्चर के लिए है, बीएससी फॉरेस्ट्री के लिए हो रही है और बीटेक एग्रीकल्चर इंजीनियरिंग के लिए हो रही है।
ये जो काउंसलिंग है वो स्टार्ट कितनी तारीख से हो रही है और कितने स्टेप में होगी, तो इन सब के बारे में हम यहाँ जानकारी आपको देंगे। तो साथियों, सबसे पहले है कि ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन एवं इच्छित महाविद्यालयों के प्राथमिकता क्रम का ऑनलाइन चयन एवं शुल्क का भुगतान कर लॉग ऑन करें। कहने का मतलब ये है सीधे सीधे कि आपको जो है रजिस्ट्रेशन करवाना होगा। सबसे पहले स्टेप में क्या करवाना होगा, रजिस्ट्रेशन करवाना होगा और चॉइस फिलिंग करनी होगी, आपको जो है कॉलेज सेलेक्ट करने होंगे, है ना। तो उसके लिए डेट दे रखी है 27/12/2022 से 8/1/2023 रात्रि 12 बजे तक, यानी कि आप जो है 27/12/2022 से 8/1/2023 तक रात्रि 12 बजे तक ये काम कर सकते हो, चॉइस फिलिंग का काम कर सकते हो, रजिस्ट्रेशन का काम कर, कर सकते हो, पर अपने को लास्ट डेट तक नहीं रुकना है, ठीक है। लास्ट डेट तक बिल्कुल नहीं रुकना है, स्टार्टिंग के ही एक दो दिन में ये सारी प्रोसेस कर लेनी है, ठीक है। यहाँ आपको याद रखना है कि ये जो चॉइस फिलिंग का काम है, यहाँ जो ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन आप करवाओगे, यहाँ ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन पोर्टल चार्ज लगेगा 550 रुपए। कितना? 550 रुपीज यहाँ ऑनलाइन जो है पोर्टल चार्ज है। तो उसकी जो स्लिप आपको मिलेगी वो स्लिप आपको ध्यान से अपने पास रखना है, संभाल कर, ठीक है। साथ में ही आप जो चॉइस फिलिंग करोगे उस चॉइस फिलिंग को आपको बहुत ध्यान से करना है। जो कॉलेज आपको सबसे अच्छा लगता है, जहां आप जाना चाहते हो, उस कॉलेज को आप सबसे टॉप पर रखोगे। होता ये है कभी-कभी चॉइस फिलिंग में गड़बड़ी हो जाती है, तो बच्चे जो जिस कॉलेज में उनको पहुंचना चाहिए था, जो कॉलेज में वो जाना चाह रहे थे, वो कॉलेज उनको नहीं मिल पाता है, है ना। तो जिस कॉलेज में आप जाना चाह रहे हो, जो आपकी प्रेफरेंस है वो कॉलेज आप सबसे पहले डालें, या फिर सबसे अच्छा कॉलेज जो है सबसे ऊपर डालें। नहीं तो होता क्या है कि बच्चे के थोड़े कम मार्क्स आते हैं, बच्चा क्या करता है कि नीचे वाले कॉलेज को सबसे ऊपर डाल देता है और सबसे ऊपर डाल देगा और मार्क वो वो और जो सबसे पहला कॉलेज जो उसने डाला है वो मिल जाएगा, तो फिर उसको अपग्रेडेशन का जो है कोई बेनिफिट नहीं मिलता है। क्योंकि यदि आपने ऊपर से कॉलेज क्रमांक जो है सही से डाला है तो इसमें क्या है आपको अपग्रेड होने का फायदा मिल जाएगा, है ना। तो वो सब प्रक्रिया हम यहाँ पे अभी देख लेंगे। तो चॉइस फिलिंग आपको ध्यान से करना है, ठीक है। उसके बाद है निर्धारित केंद्रों पर दस्तावेजों का सत्यापन, यानी कि सीधी सीधी बात है, डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन की बात हो रही है कि जो डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन है वो आप डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए भी डेट दे रखी है कि 28/12/2022 से 9/1/2023 ये डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए डेट है।
और डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन आप 11 बजे से 5 बजे तक करवा सकते हो, शनिवार और रविवार को छोड़कर, है ना। आप किसी भी नजदीकी कृषि महाविद्यालय में जाकर डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन करवा सकते हो, लेकिन ध्यान रहे डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन शनिवार और रविवार को नहीं होगा, क्योंकि शनिवार और रविवार को गवर्नमेंट एग्रीकल्चर कॉलेज की छुट्टी होती है, हॉलीडे रहता है। आपको जो है वर्किंग डे में ही जाकर डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन करवाना है, ठीक है। और सिर्फ डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन जो है एग्रीकल्चर कॉलेज में ही होगा, दूसरे कॉलेज में मत चले जाना, ठीक है। हाँ, एग्रीकल्चर कॉलेज में ही जो है आपका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगा। इसके अलावा कुछ रिसर्च सेंटर भी हैं, वहां भी हो जाएगा। तो मैं आपको आगे बता दूंगा कि आप जो है किस किस कॉलेज में जाकर डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन करवा सकते हो, ठीक है। थर्ड स्टेप है कि आवंटन पत्रों की ऑनलाइन उपलब्धता, है ना। आवंटन पत्रों की ऑनलाइन उपलब्धता का मतलब यह है कि यहाँ पर आपने रजिस्ट्रेशन करवाया, चॉइस फिलिंग की, यहाँ पर आपने वेरिफिकेशन करवाया, फिर थर्ड स्टेप में क्या होगा कि आपने जो काउंसलिंग की है उस काउंसलिंग का रिजल्ट आएगा। सीधे सीधे बात अपन ये कह सकते हैं, यानी कि आपको ये पता चल जाएगा कि कौन सा कॉलेज आपको अलॉट किया गया है, आपको कौन सा कॉलेज मिला है। तो ये आपको पता चलेगा 11/1/2023 से 16/1/2023 तक और रात्रि 12 बजे तक आपको पता चल जाएगा, ठीक है। उसके बाद है काउंसलिंग शुल्क या आंशिक शुल्क का भुगतान। अब साथियों यहाँ पर आपका जो है काउंसलिंग का रिजल्ट आ जाएगा, यहाँ आपको पता चल जाएगा कि आपको कौन सा कॉलेज मिला है। फिर आपको जो कॉलेज मिला है उस कॉलेज को कंफर्म करने के लिए, सीट को कंफर्म करने के लिए यहाँ पर आपको काउंसलिंग में जो है पांच हजार रुपए का पेमेंट करना होगा। कितने का? पांच हजार रुपए का यहाँ पेमेंट करके आपको अपनी सीट कंफर्म करनी होगी, ठीक है। तो यहाँ पर ये वाली स्लिप भी आपको संभाल कर रखना है, साथ में आपने जो ऑनलाइन ऑनलाइन जो ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन शुल्क है उसकी जो स्लिप मिलेगी वो भी आपको संभाल कर रखना है, ठीक है। तो आप कितनी डेट तक इसको जो है सबमिट कर सकते हो? तो 11/1/2023 से 16/1/2023 रात्रि 12 बजे तक, ठीक है। इतना क्लियर है। तो अब हम जो है आगे चलते हैं। फिर लिखा है कि आवंटित महाविद्यालय में शेष शुल्क के साथ उपस्थिति एवं प्रवेश, यानी कि कहने का मतलब यह है कि आपको यहाँ पर जो भी कॉलेज आपको अलॉट होगा, जो भी कॉलेज आपको मिला है, आप उस कॉलेज में आपको उपस्थित होना है 17/1/2023 से 20/1/2023 तक, 11 बजे से शाम को 5 बजे तक, शनिवार और रविवार को छोड़कर।
जो भी कॉलेज आपको मिला है आपको उस कॉलेज में पहुंचना है 17/1/2023 से 20/1/2023 तक, जो भी शेष फीस बचती है उसको लेकर, ठीक है। तो ये जो है 6 स्टेप में आपकी जो है काउंसलिंग प्रक्रिया होगी। तो ये इस तरीके से आपको जो है काउंसलिंग में पार्टिसिपेट करना है। नेक्स्ट यदि हम बात करें नेक्स्ट यदि हम बात करें तो हमने अभी अभी बात की थी कि आपको काउंसलिंग से संबंधित जो भी जानकारी चाहिए तो उसके या फिर रजिस्ट्रेशन आप किस साइट पर कर सकते हो, तो उसके लिए जो है 3 साइट दे रखी हैं, W W W J N K V B dot O R G, W W W R V S K V B dot net या एन ई टी, या फिर W W crisp online service dot com. ये 3 साइट दे रखी हैं, इन साइट पर जाकर आप जो है रजिस्ट्रेशन प्रक्रिया शुरू कर सकते हो, ये आपको ध्यान रखना है। साथ में ही हमने अभी बात की थी डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए कि यानी डॉक्यूमेंट का सत्यापन, दस्तावेजों का सत्यापन हम कहां-कहां करवा सकते हैं, किस-किस कॉलेज में करवा सकते हैं। तो यदि हम बात करें तो आप जो है डॉक्यूमेंट का वेरिफिकेशन कृषि महाविद्यालय जबलपुर में करवा सकते हो, रीवा में करवा सकते हो, कृषि महाविद्यालय टीकमगढ़ में करवा सकते हो, कृषि महाविद्यालय गंज बसोदा में करवा सकते हो, कृषि महाविद्यालय वारासिवनी जो कि बालाघाट में है वहां करवा सकते हो, कृषि महाविद्यालय पवार खेड़ा होशंगाबाद में करवा सकते हो, कृषि महाविद्यालय ग्वालियर में करवा सकते हो, इंदौर में करवा सकते हो, सीहोर में करवा सकते हो, खंडवा में करवा सकते हो। साथ में ही उद्यानिकी महाविद्यालय जो कहाँ है, मंदसौर में है, यहाँ भी जो है डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन का काम करवा सकते हो। कृषि अभियांत्रिकी महाविद्यालय जो एग्रीकल्चर इंजीनियरिंग कॉलेज है जबलपुर में, वहां भी आप जो है डॉक्यूमेंट्स का वेरिफिकेशन करवा सकते हो। इसके अलावा जो कुछ आंचलिक अनुसंधान केंद्र हैं जैसे चंदनगांव छिंदवाड़ा में है और क्षेत्रीय अनुसंधान केंद्र सागर, यहाँ भी आप जो है डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन करवा सकते हो, ठीक है। उसके बाद यदि हम बात करें नेक्स्ट पॉइंट आता है, काफी इंपॉर्टेंट है। तो साथियों नेक्स्ट नेक्स्ट पॉइंट में लिखा हुआ है कि पेमेंट सीट केवल उन्हीं छात्रों को जो है दी जाएगी जिन्होंने फॉर्म को फिलअप करते समय यस किया हो। यदि उन्होंने फॉर्म को फिलअप करते समय पेमेंट सीट के लिए यस किया है तो केवल उन्हीं छात्रों को जो है पेमेंट सीट दी जाएगी। ये आपको जब आपने फॉर्म भरा होगा तब आपको पता होगा कि आपने यस किया है, नो किया है। यस किया है तो आपको पेमेंट सीट मिल जाएगी, नो किया है तो नहीं मिलेगी, ठीक है। इसके अलावा नेक्स्ट पॉइंट लिखा हुआ है कि आर्थिक रूप से कमजोर जो छात्र हैं जिनके लिए ईडब्ल्यूएस लगता है, साथ में हम कह सकते हैं जो कृषक प्रमाण पत्र जिनके पास, जिन विद्यार्थियों के पास है, वो विद्यार्थी भी अपने सारे डॉक्यूमेंट्स को जो उनका एक फॉर्मेट होता है, जो भी उनका फॉर्मेट है उस फॉर्मेट में ही आपके जो है डॉक्यूमेंट्स लगेंगे।
उसी फॉर्मेट में आपके सारे डॉक्यूमेंट्स होने चाहिए, ठीक है। उसके बाद है कि आवश्यक प्रमाण पत्रों की रंगीन छाया प्रति महाविद्यालय में प्रवेश के समय जमा करनी होगी, यानी कि जो भी आवश्यक डॉक्यूमेंट्स हैं उनके सभी डॉक्यूमेंट्स की आपको जो है कलर फोटोकॉपी आपको जो है कृषि महाविद्यालय में आपको जमा करनी होगी, जहां भी आपको कॉलेज मिलेगा, ठीक है। अब कौन-कौन से डॉक्यूमेंट्स लगेंगे तो वो सारे डॉक्यूमेंट्स की जानकारी मैं इससे पहले के वीडियो में आपको दे चुका हूं। जब भी जिस टाइम आपका जो है एग्जाम हुआ था उसके ही एक दो दिन पहले मैंने वो वीडियो बना दी थी, ताकि काउंसलिंग तक आप जो है अपने सारे डॉक्यूमेंट्स तैयार करके रख लें, है ना। तो आप वो वीडियो देख लेना, है ना, तो आपको पता चल जाएगा कि कौन-कौन से डॉक्यूमेंट्स लगेंगे। हालांकि हालांकि यहाँ भी हम बात करेंगे, ठीक है। इसके अलावा साथियों लिखा हुआ है कि अपग्रेडेशन का विकल्प केवल प्रथम चक्र में ही उपलब्ध होगा। ये बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि यदि आपको अपग्रेड करना है, अपग्रेड करने का जो, अ, जो क्लिक है, हम कह सकते हैं अपग्रेड करने की जो सुविधा है वो केवल फर्स्ट काउंसलिंग में ही होगी। उसके अलावा जो सेकंड थर्ड काउंसलिंग जितनी भी होंगी उसमें जो है अपग्रेड करने का विकल्प नहीं होगा, है ना। तो चॉइस फिलिंग बहुत ध्यान से कीजिएगा, ठीक है। इसके अलावा हम बात करते हैं कि हमने कहा कि आपकी जो काउंसलिंग की प्रोसेस है वो सिक्स स्टेप में होगी, छह स्टेप में होगी। फर्स्ट स्टेप में आपको ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन करवाना होगा। सेकंड स्टेप में आपको जो है ऑनलाइन प्राथमिकता क्रम का चयन एवं ऑनलाइन आवेदन शुल्क का भुगतान करना होगा। जो भी आप रजिस्ट्रेशन करवाओगे उसका जो है आपको शुल्क का भुगतान करना होगा और उसकी जो स्लिप आपको मिलेगी उस स्लिप को आपको अपने पास ध्यान से रखना है, संभाल कर, ठीक है। उसके बाद है थर्ड स्टेप में आपको जो है डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन होगा। डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन कहाँ कहाँ होगा उसके बारे में हम बात कर चुके हैं, ठीक है। उसके बाद फिर ऑनलाइन आवंटन, ऑनलाइन अलॉटमेंट, यानी कि आपको जो है कौन सा कॉलेज मिलेगा उसका जो है आपकी काउंसलिंग का रिजल्ट डिक्लेयर होगा, ठीक है। उसके बाद फिर है कि ऑनलाइन आंशिक शिक्षण काउंसलिंग शुल्क का भुगतान, जो भी आपकी काउंसलिंग की फीस होगी पांच हजार रुपए, वो आपको उसी टाइम जो है जमा करके अपनी सीट को कंफर्म करना होगा। यदि यहाँ आपने सीट को कंफर्म नहीं किया तो फिर आपको कॉलेज अलॉट नहीं होगा, है ना। इसलिए यहाँ पे काउंसलिंग की फीस जो है आपको देनी होगी, तभी आपकी सीट कंफर्म होगी, ठीक है। उसके बाद आवंटन संस्थान में उपस्थित एवं प्रवेश, कहने का मतलब यह है कि जो भी आपको कॉलेज दिया गया है, आपको जो कॉलेज मिला है उस कॉलेज में आपको जो है जो डेट हमने अभी देखी थी उस डेट के में जाके आपको कॉलेज में उपस्थित होना होगा, ठीक है। अब हम इन सारी प्रोसेस के बारे में एक एक से जानकारी लेंगे।
तो हमने यहाँ कहा कि ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन होगा भाई, तो ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन में मैंने आपको बोला कि जो शुल्क है, जो चार्ज है, 550 रुपये इसका जो चार्ज लगता है वो आपको पे करना होगा। साथ में ही रजिस्ट्रेशन करवाते समय आपको ईमेल आईडी और पासवर्ड ध्यान से देने हो, और जो ईमेल आईडी और जो पासवर्ड आप दोगे उनको ध्यान से अपने पास रखना है, होना नहीं है, गोपनीय रखना है, क्योंकि वो जो ईमेल आईडी जो पासवर्ड है उसी पे आपकी जो है ओटीपी आएगी, ठीक है। तो उसी से जो है आपको जो काउंसलिंग का रिजल्ट वगैरह पता चलेगा, उसी पे जो है आएगा, इसलिए आप जो है उसको संभाल कर रखें, ठीक है। किसी कारणवश आप यदि उस पासवर्ड को भूल गए हो तो उस वो जो पासवर्ड है उसको रीसेट करने की भी सुविधा यहाँ है, आप उसको रीसेट कर सकते हो, ठीक है। तो ये जो है फर्स्ट स्टेप है। सेकंड स्टेप में है चॉइस फिलिंग का काम, जिसके बारे में हम बात कर चुके हैं भाई कि जो चॉइस फिलिंग है उसमें आपको जो है जो पसंद का कॉलेज है वो सबसे ऊपर रखना है, है ना। उसके बाद फिर जो है आपको जो है उसके बाद जो आपके कम पसंद का है उसको ऐसे करके नीचे करके जो है लेके आना है, ठीक है। उसके बाद लिखा हुआ है कि अपनी इच्छित प्राथमिकता को लॉक करने के पूर्व अभ्यर्थी अपनी इच्छित प्राथमिकता, हाँ सीधे सीधे कहने का मतलब ये है कि आप जो रजि, आपने रजिस्ट्रेशन करवाया है, शुल्क को आपने जो जब तक जमा नहीं किया है, जब तक आपने रजिस्ट्रेशन चार्ज जमा नहीं किया है, तब तक आप जो काउंसलिंग के लिए आपने चॉइस फिलिंग की है वो ऊपर नीचे कर सकते हो, उसको चेंज कर सकते हो। लेकिन यदि आपका पेमेंट एक बार हो गया है तो फिर आप उसको दोबारा चेंज नहीं कर पाओगे, है ना। तो यही सब इसमें लिखा हुआ है, ठीक है, कि अभ्यर्थी को सभी उपलब्ध महाविद्यालय पाठ्यक्रम का प्राथमिकता अनुसार ऑनलाइन चयन करना होगा तथा निर्धारित अंतिम तिथि के पूर्व शुल्क शुल्क का भुगतान कर चॉइस को लॉक करना होगा, ठीक है। अपनी इच्छित प्राथमिकता को लॉक करने के पूर्व अभ्यर्थी अपनी इच्छित प्राथमिकता क्रम को अपनी संतुष्टि के लिए कई बार बदल सकते हैं, है ना। परंतु शुल्क का भुगतान करने के बाद इच्छित प्राथमिकता क्रम लॉक हो जाएगा तथा उसमें किसी भी प्रकार का परिवर्तन नहीं होगा। यही लिखा हुआ है। एक जब तक आपका शुल्क का पेमेंट नहीं हुआ है, आपकी फीस सबमिट नहीं हुई है, तब तक आप उस क्रम को ऊपर नीचे कर सकते हो। लेकिन एक बार यदि पेमेंट हो गया तो फिर जो है ऊपर नीचे नहीं होगा, वो जो आपने चॉइस फिलिंग की है वो फाइनल हो जाएगी। इसलिए चॉइस फिलिंग बड़े ध्यान से करना है, ठीक है। तो यही सब लिखा हुआ है, है ना।
और एक बात और याद रखना, जो 550 रुपए का आपका जो चार्ज है, रजिस्ट्रेशन चार्ज है, वो नॉन रिफंडेबल है, है ना। कैसा है? नॉन रिफंडेबल है। इसके बाद हम बात करते हैं कि डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन, डॉक्यूमेंट कौन-कौन से जो है डॉक्यूमेंट्स लगेंगे भाई वेरिफिकेशन के लिए। तो जो पीएटी की जो मार्कशीट है, अंक सूची है, जो आपका स्कोर कार्ड है वो चाहिए, 10वीं की मार्कशीट चाहिए, टेंथ ट्वेल्थ की मार्कशीट चाहिए, है ना। जाति प्रमाण पत्र, कास्ट सर्टिफिकेट यदि लागू है तो, आय प्रमाण पत्र यदि लागू है तो इनकम सर्टिफिकेट, है ना। मध्य प्रदेश का मूल निवासी प्रमाण पत्र यदि लागू है तो वो तो लगता ही है, है ना। कार्यरत कृषक प्रमाण पत्र यदि लागू है तो, गैप सर्टिफिकेट यदि लागू है तो, और ऑनलाइन आवेदन का प्रिंट आउट एवं शुल्क का भुगतान एवं प्राप्ति, जो अभी हमने बात की थी, है ना। तो जो काउंसलिंग के लिए जो हमने आ, सी जो फी रिसिप्ट थी उसको भी आपको संभाल के रखना है, और जो रजिस्ट्रेशन के लिए जो शुल्क फीस आपको मिली थी, सॉरी जो रिसिप्ट आपको मिली थी वो भी आपको संभाल के रखना है, ठीक है। और डॉक्यूमेंट्स का वेरिफिकेशन हमको देखो ना तो रजिस्ट्रेशन के लिए लेट होना है, ना ही किसी काम के लिए लेट होना है। हमें जो है डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन का काम हो चाहे किसी का भी काम हो, आपको जो है आ, जो टाइम दिया गया है उससे पहले ही आपको काम करवाना है, क्योंकि कभी-कभी ऐसा रहता है कि हमारे पास कोई डॉक्यूमेंट्स की कमी रह जाती है, उस कारण से हमारा जो है आ, काम रुक जाता है। लेकिन यदि हम पहले जाते हैं तो पहले जाने पर हमें पता चल जाता है कि भाई कौन से डॉक्यूमेंट्स की कमी है, कैसा क्या है। और जो टाइम रहता है हमारे पास उस टाइम में हम क्या करते हैं, उस टाइम में फिर हम वो जो कमी पेशी जिस भी डॉक्यूमेंट्स की रही है उसको हम बनवा लेते हैं और टाइम पे जो है हम जो है उसको सबमिट कर देते हैं, है ना। तो यही सब लिखा हुआ है। यदि आपके पास दिए गए डॉक्यूमेंट्स में किसी भी डॉक्यूमेंट्स की कमी है तो आपको जो है नॉट एलिजिबल कर दिया जाएगा, है ना। ये भी बात ध्यान रखना है। यदि कोई भी डॉक्यूमेंट्स इनमें से आपकी कमी है तो फिर आपको नॉट एलिजिबल कर दिया जाएगा। लेकिन दिए हुए टाइम में आप उस डॉक्यूमेंट्स को प्रेजेंट कर देते हो तो फिर आपको जो है एलिजिबल कर दिया जाएगा। यही सब इसमें लिखा हुआ है, ठीक है। उसके बाद हम बात करते हैं भाई डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन आपके कहाँ कहाँ होंगे, तो इसके बारे में मैं आपको बता चुका हूँ। यही ग्वालियर, इंदौर, सीहोर, खंडवा, जबलपुर, रीवा, टीकमगढ़, गंज बसोदा, वारासिवनी, पवार खेड़ा, है ना। इसके अलावा जो है हॉर्टिकल्चर कॉलेजेस हैं, जो कुछ रिसर्च सेंटर हैं, है ना, यहाँ भी जो है डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन होगा, ठीक है। इनके बारे में हम बात कर चुके हैं। उसके बाद है ऑनलाइन आंशिक शिक्षण काउंसलिंग शुल्क का भुगतान। यही है कि भाई आपको जो काउंसलिंग का जो फीस है, जो जब आपको जो है कॉलेज अलॉट हो जाएगा तो उस कॉलेज को अलॉट जब कॉलेज आपको मिल जाएगा तो उसी टाइम आपको जो है पांच हजार रुपए का भुगतान करना होगा, जिससे आपकी सीट कंफर्म हो जाए। ठीक है, ये लिखा हुआ है पांच हजार रुपए का आपको भुगतान करना होगा ताकि जो है आपकी सीट कंफर्म हो जाए। और ये जो इसकी रिसीप्ट मिलेगी उस रिसीप्ट को जो है आपको संभाल कर रखना होगा, और जब आप एडमिशन के लिए एडमिशन लेने के लिए कॉलेज में जाओगे तो वहां पर आपको इसकी जो है रिसीप्ट लगेगी। ठीक है, तो इसको आपको जो है संभाल कर रखना होगा। ठीक है, इसके अलावा फिर हम आगे बढ़ते हैं कि आवंटित संस्था में उपस्थित एवं प्रवेश। आपको जो डॉक्यूमेंट्स है उन सभी डॉक्यूमेंट्स को लेकर और जो है जो रजिस्ट्रेशन शुल्क है उसकी रिसीप्ट लेके और फिर जो है जो काउंसलिंग की जो रिसीप्ट है उन सभी डॉक्यूमेंट्स को लेकर जो है कॉलेज में जाना होगा। ठीक है, उसके बाद लिखा हुआ है कि अभ्यर्थी अपने मूल दस्तावेज को संस्था में नियत दिनांक पर जमा करेगा तथा इस आशय का प्रमाण पत्र महाविद्यालय से प्राप्त होगा। उसके उपरांत शेष आवश्यक शुल्क का भुगतान संस्था में करने के बाद शुल्क प्राप्ति की एक छाया प्रति संस्था में जमा करेगा तथा एक प्रति अपने पास रखेगा। तो जैसे ही आप कॉलेज में पहुंचोगे तो जो भी फीस आपकी बकाया है, जो भी फीस वहां लगेगी वो फीस आपको जमा करनी होगी और फिर उसकी भी जो आपको एक स्लिप मिलेगी। ठीक है, उसके बाद लिखा हुआ है कि शुल्क जमा करने के बाद अभ्यर्थी को चाही गई सीट महाविद्यालय आवंटित नहीं होने की स्थिति में वह आवंटित महाविद्यालय में अपग्रेडेशन के विकल्प के चयन के लिए आवेदन कर सकता है। कहने का मतलब ये है, यदि कोई विद्यार्थी है उसको अपने पसंद का कॉलेज नहीं मिला है तो वो फिर जो है अपग्रेड के लिए भी अप्लाई कर सकता है, लेकिन अपग्रेडेशन का काम केवल फर्स्ट काउंसलिंग में ही होगा, है ना, ये भी ध्यान रखना। इसमें अपग्रेडेशन के विकल्प का चयन करने वाले छात्र को एक सिस्टम जनरेट पत्र प्राप्त होगा जिसकी एक प्रति अभ्यर्थी को मिलेगी तथा अभ्यर्थी द्वारा हस्ताक्षरित एक प्रति आवंटित महाविद्यालय में जहां छात्र ने उपस्थित दर्ज कराई है वहां रिकॉर्ड में रखी जाएगी। यानी कि एक जो है उसकी कॉपी आपके पास रहेगी और दूसरी कॉपी कहाँ रहेगी, कॉलेज में। ठीक है, उसके बाद है अभ्यर्थी से मूल दस्तावेज ना लेकर उनकी रंगीन छाया प्रति जमा जमा कर ली जाएगी। जो, जो भी डॉक्यूमेंट्स आप लेके जाओगे उसकी जो है रंगीन जो है छायाप्रति फोटोकॉपी जो है आपको ले, वहां लेके जानी पड़ेगी और कॉलेज में जहाँ वहां पे जो है जमा हो जाएगी। ठीक है, तो इतना और कहने और एक और मैं आपको जानकारी दे देता हूं कि जैसे यदि कोई स्टूडेंट अपग्रेडेशन का काम कर अपग्रेड करवाता है काउंसलिंग को, तो उसमें क्या है, जैसे आपको कॉलेज तो मिल ही गया है, आपको एक कॉलेज तो मिल ही गया है, पर आप यदि अपग्रेड करवा रहे हो तो अपग्रेड करवाने पे और दूसरा अच्छा कॉलेज मिल गया है आपको, उससे भी अच्छी रैंक का कॉलेज मिल गया है, तो आप जो है वहां पे जा सकते हो, है ना। और फिर लेकिन आपको ध्यान रखना है कि सेकंड अपग्रेड में या फिर जो सेकंड काउंसलिंग में उसमें पार्टिसिपेट वही बच्चा कर पाएगा जिसने फर्स्ट काउंसलिंग में डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन करवाया है, ठीक है। तो यदि आपको पसंद का कॉलेज नहीं मिला है तो आप अपग्रेड करवा लीजिएगा। क्यों? क्योंकि यदि आपको अपग्रेड में भी यदि आपको कॉलेज नहीं मिला है तो आपको जो कॉलेज मिला है आपको वो कॉलेज तो कंफर्म ही है, वो कॉलेज तो आपका रहेगा ही रहेगा, ठीक है। तो ये आपके लिए प्लस पॉइंट है। तो यही लिखा हुआ है कि संपूर्ण प्रवेश प्रक्रिया की समाप्ति के बाद अपग्रेडेड विद्यार्थी द्वारा पूर्व आवंटित महाविद्यालय में जमा की गई शुल्क राशि मूल दस्तावेजों का हस्तांतरण अंतिम रूप से आवंटित महाविद्यालय में किया जाएगा। यानी कि यदि आप पहले किसी कॉलेज में, कोई कॉलेज, कोई सा कॉलेज आपको मिल गया है, है ना, और आपने अपग्रेड करवाया है, आपको दूसरा कॉलेज मिल गया, मिल गया है उससे अच्छा, तो फिर आपके सारे डॉक्यूमेंट्स, फीस वगैरह उसी कॉलेज में ट्रांसफर करवा दिए जाएंगे, आपको कुछ करने की जरूरत नहीं होगी, ठीक है। यदि अपग्रेडेशन के विकल्प का चयन करने के बाद अभ्यर्थी उसके द्वारा चाहा गया महाविद्यालय नहीं मिल पाता है तो उसका प्रवेश प्रथम आवंटित महाविद्यालय में रहेगा तथा उसे पुनः उस महाविद्यालय में रिपोर्ट करने की आवश्यकता नहीं है। यदि अपग्रेड वाला कॉलेज नहीं मिला है तो आप जिस कॉलेज में हो उस कॉलेज में तो रहोगे ही, उसके लिए फिर आपको दोबारा से वहां पे जो है रिपोर्ट करने की आवश्यकता नहीं होगी, ठीक है। तो ये सारी जानकारी है, ध्यान से आपको जो है काउंसलिंग पीएटी और आईसीआर सीयूईटी के लिए जो बैच है संस्थान success agriculture institute के द्वारा 1 जनवरी 2023 से जो है नया बैच स्टार्ट हो रहा है। तो यदि कोई भी विद्यार्थी जो पीएटी, आईसीआर या सीयूईटी की प्रिपरेशन करना चाहता है तो 1 जनवरी 2023 से जो है नया बैच स्टार्ट हो रहा है। साथियों, संस्थान संपूर्ण मध्य प्रदेश में जो है कम से कम फीस में उच्च गुणवत्ता वाली शिक्षा के लिए जाना जाता है और छात्र हित में संपूर्ण रूप से समर्पित रहता है। यदि कोई भी विद्यार्थी पीएटी, आईसीआर, सीयूईटी की तैयारी करना चाहता है तो वो नीचे स्क्रीन पर चल रहे नंबर पर कांटेक्ट कर सकता है, है ना। और पीएटी से भी संबंधित आपको जो भी जानकारी चाहिए, काउंसलिंग से संबंधित जो भी जानकारी चाहिए तो आप उस नंबर पर कांटेक्ट कर सकते हो। और साथियों, मेरी तरफ से आप सभी लोगों को, सभी चयनित विद्यार्थियों को फिर से बहुत बहुत शुभकामनाएं, बहुत बहुत बधाई। तब तक के लिए मिलते हैं किसी नए वीडियो में नई जानकारी के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।